पंचमुख हनुमत कवचम पंचमुखी हनुमान कवच सभी प्रकार के अनिष्ट को दूर करने वाला है इसके नीमित पाठ से सभी प्रकार के रोग और कष्ट दूर होते है पंचमुखी श्री हनुमान जी का चित्र यदि घर के प्रवीश द्वार पर लगाया जाए तो बड़ा ही मंगलकारी होता है और श्री हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है भक्त जनों आईए पंचमुखी श्री हनुमान जी के कवच का पाठ करते हैं गरुण उवाचु अथ ध्यानं प्रवक्षामी स्रिण सरवांग सुन्दरं यत्कृतं देव देवेन ध्यानं हनुमतह प्रियं पंच वक्त्रम महाभीमं त्रिपंच नय नैर्युतं बाहु भिर्दश भिर्योक्तं सर्व कामार्थ सित्थेदं पूर्वं तुवानरं वक्त्रं कोटि सूर्य समप्रभं दंस्टा कराल वदनं भ्रिकुटी कुटिलेक्षणं अस्याईवदक्षिणं वक्त्रं नार्यसिंगं महाध्भुतं अत्युग्रते जोवपुषं भीषणं भयनाशनं पश्यमं गारुडं वक्त्रं वक्त्रं वक्रतुंडं महाबलं सर्वनागप्रशमनं विषभुतादि क्रिंतनं उत्तरं सौकरं वक्त्रं कृष्णं देप्तं नभोपमं पाताल सिंह वेताल ज्वर रोगादि क्रिंतनं उर्धं हयाननं घोरं दानवांत करंपरं येन वक्त्रेण विप्रेंद्र तार काख्यं महासुरं जगान शरणं तत्यात सर्वशत्रु हरंपरं ध्यात्वापंच मुखं रुद्रं हनुमन्तं दयानिधिं खडगं त्रिशूलं खटवांगं पाशं कुष परवतं मुष्टिं कौमोदकीं प्रिक्षं धारयंतं कमंडलुम् भिंदि पालं ज्यान मुद्रां दश भिर्मुनी पुंगवं एतान युध जालानी धारयंतं भजाम्यहं प्रेतासनो पुविष्टम्तं सरवां भरण भूशितं दिभ्यमाल्यां बरंधरं दिभ्यगंधानुलेपनं सरवाश्यर्यमयं देवं हनुमद विश्वतो मुखं। पंचास्यमच्योत मनेक विचित्र वरणं। वक्त्रं शशांक शिखरं कपिराज वर्यं। पीताम्बरादिमुकुटै रूपशो भितांगं। पिंगाक्षमाध्यमनिषं मनसास्मरामि। मर्कटेशं महोत्साहं सर्वशत्रु भरंपरं। शत्रु संहार माम्रक्ष स्रीमन्नापद मुद्थर ओम्हरि मर्कट मर्कट मन्त्रमिदं। परिलिख्यति लिख्यति वामतले यदि नश्यति नश्यति शत्रु कुलं। यदि मुंचति मुंचति वामलता। इदम कवचं पठित्वातु महा कवचं पठे नरह। एकवारं जपेस्तोत्रं। सर्वशत्रु निवारणं। दिवारं तू पठे नित्यं। पुत्र पउत्र प्रवरधनं। त्रिवारं चपठे नित्यं। सर्वसंपत्करं शुभं। चतुर्वार पठे नित्यं। सर्वरोग निवारणं। पंचवारं पठे नित्यं। सर्वलोक वशंकरं। शठवारं चपठे नित्यं। सर्वदेव वशंकरं। सप्तवारं पठे नित्यं सर्व सौभाग्यदायकं अश्टवारं पठे नित्यं अश्ट कामार्थ सित्धिदं नववारं पठे नित्यं राजभोगं वापनुयात दश्वारं पठे नित्यं त्रैलोग्य ज्ञान दर्शनं रुद्रा वृत्तिं पठे नित्यं सर्व सित्धिर्भवेत्रुवं कवचस्मरणे नईव महाबलं वापनुयात इति पंडित शिवदत्त मिश्र शास्त्रि विरचिते हनुमत रहस्य सुदर्शन संधितायां श्री राम चंद्र सीता प्रोक्तं पंचमुक हनुमत कवचं संपूर्णं ओम्षे अनुमते नम्हाब इतिया गुमते नम्हाब झाल झाल